ये देखिए गाइस, कितना यम्मी, कितना टेस्टी पराठा हमारा है, बनकर आया है। हम इसको कट करके दिखा रहे हैं। स्टफिंग इसकी चारों तरफ़ से कितने अच्छे से, कितने यम्मी से फैली हुई है। कहीं भी कोई भी कोना नहीं खाली है इसका, जिसमें हमें डो दिख रहा हो, सब तरफ़ से स्टफिंग बहुत अच्छे से भरी हुई है। तो चलिए देख सकते हैं और हम दूसरा पराठा भी आपको हम दिखाएँगे। ये देखिए दूसरा पराठा भी हम इसको फाड़ कर दिखा रहे हैं आपको कि सारी तरफ़ से स्टफिंग बहुत अच्छे से फैली फैली हुई है। और एक बात गाइस, इस ठंड में अगर पराठे नहीं बनाए तो क्या बनाए? ये एक तरह से समोसा आलू पराठा है। क्यों? क्योंकि इसमें हमने समोसे वाली फिलिंग भरी हुई है। तो आप लोग चलिएगा, देखिए हमारी रेसिपी कि ये कैसे बनी है समोसा आलू पराठा। तो ये देखिए गाइस, हमने बॉयल करके आलू उबले हुए कद्दूकस कर लिए हैं, जिनकी क्वांटिटी लगभग एक केजी होगी, क्योंकि हमको पराठा बनाना है थोड़ा सा ज़्यादा। तो ये देख सकते हैं गाइस, हमने लिया हुआ एक बाउल हरी मटर, क्योंकि इस समय ठंडों का सीज़न है, मटर बहुत अच्छे से आ रही है, यम्मी सी। उसमें हमने दो ले ली हैं मिर्च, जिनको हम डालेंगे। ये देखिए दो स्पून हमने लिया ऑयल। ऑयल को हम पका लेंगे अच्छे से, क्योंकि इसमें स्मेल आती रहती है, क्योंकि ये हमारा मस्टर्ड ऑयल है, इसलिए इसको अच्छे से पकाएँगे। ये हमने लिया हुआ एक स्पून ज़ीरा, जिसको हम अच्छे से तड़कने देंगे। ये देखिए हमने हाफ़ स्पून ली हुई है अजवाइन, क्योंकि इस समय ठंड का मौसम है तो अजवाइन वगैरह अच्छी लगती है। और ये हींग ली हुई है तीन से चार पिंच के करीब। इसमें अब डाल देंगे मटर, और ये हरी मिर्च जो थी उनको हमने तोड़ दिया है। अब इनको हम पकाते, पका लेंगे ऐसे चलाते हुए, और इसमें हम थोड़ा सा ऐड करेंगे पानी। ये देखिए पहले तो हम नमक ऐड कर रहे हैं, क्योंकि हम मटर के हिसाब से नमक ऐड करेंगे। जब हम नमक डालेंगे ना तभी हमारी ये पकेगी, मटर पकेगी अच्छे से। तो इसमें अब हम ऐड करेंगे मिर्च, ये रेड मिर्च डाली हुई है पाउडर, कलर के लिए हल्दी। और अब हम ऐड करेंगे इसमें धनिया पाउडर एक स्पून के करीब, और इसको चलाते हुए पका लेंगे। और इसमें पानी ऐड करेंगे थोड़ा सा, जिससे कि हमारे मसाले भी ना जलें और मटर भी हमारी कुक हो जाए अच्छे से। तो ये देखिए इसको हम चला करके अब हम ढक करके इसको पका लेंगे। तो लगभग दो मिनट पकाएँगे। ये देखिए हमारी मटर अच्छे से कुक हो चुकी है। एक मटर का दाना लेंगे और उसको फोड़ कर देख लेंगे अच्छे से हो गया है। तो इसको अब हम देखिए क्या करते हैं, क्योंकि आप लोग जानते होंगे कि इस समय मटर बहुत अच्छे से आती है। तो ये देखिए हम पोटैटो मैशर लेंगे, उससे मटर को फोड़ लेंगे, क्योंकि अगर हम खड़ी मटर रखेंगे ना तो हमारे पराठे में ये फूट जाएगी, पराठा जो होगा वो फट जाएगा, फूलेगा नहीं। तो इस वजह से मैं मटर को मैश करना ज़रूरी है। अब अपने जो कद्दूकस करके रखे थे आलू ग्रेट किए हुए, इनको हम इसी स्टफिंग में डालकर मिला लेंगे। तो देखिए, पहले तो हमने मटर के हिसाब से नमक डाला था, अब हम नमक डाल चुके हैं आलू के हिसाब से, स्वाद के अनुसार। तो ये देखिए, अब इसका हम एक टेस्टी और इंटरेस्टिंग सा मसाला बनाएँगे, जिसकी वजह से हमारे जो पराठे हैं ना, वो बहुत अच्छे जानदार बनेंगे। तो चलिए देख लेते हैं। तीन से चार स्पून के करीब धनिया ले ली है, खड़ी धनिया है ये, और एक स्पून हमने लिया हुआ है ज़ीरा। तो जीरा भी अच्छा होता है। ये देखिए अजवाइन हाफ़ टेबल स्पून, और अब हम ऐड करेंगे इसमें थोड़ी सी, इसको हम चलाते हुए भून लेंगे, और इसमें अब हम ऐड करेंगे हींग थोड़ी सी। तो ये आप देख सकते हैं, क्योंकि हींग भी बहुत अच्छी होती है डाइजेशन सिस्टम के लिए। इसको हम चलाते हुए भून लेंगे अच्छे से, और फिर हमें क्या करना है ये आगे देखिएगा, स्किप मत करिएगा वीडियो, बहुत ज़्यादा अच्छे से पराठे ये बनेंगे, बहुत यम्मी लगेंगे। तो ये देखिए हम इसमें अपना डालेंगे और इसको दरदरा सा कूट लेंगे। इसको हमें महीन पीसना नहीं है, इसको दरदरा रखना है। ये देखिए अच्छे से दरदरा हो चुका है, तो इसको हम इसमें मिलाएंगे अच्छे से। इससे गाइस टेस्ट इसका बहुत ज़्यादा अच्छा होगा, क्योंकि ताज़ा मसाला बना करके डालो उसका टेस्ट कुछ अलग ही होता है। तो ये देखिए अच्छे से इसको मिक्स करेंगे, और अब इसमें हम ऐड करेंगे हरी धनिया, तो उसको भी हम कट करेंगे। और हरी धनिया गाइस इसमें आप चिली फ्लेक्स वगैरह डाल सकते हैं, हमने बच्चों की वजह से नहीं ऐड किया हुआ है। ये देखिए खूब एक बाउल भर करके अच्छा से हमने हरी धनिया ली है, इसको हमने ऐड किया हुआ है, क्योंकि हरी धनिया हमें अच्छी लगती है इस पराठों में। तो इसको अच्छे से हम हाथ से मैश कर रहे हैं, क्योंकि अगर स्पून या उससे क्वांटिटी ज़्यादा है इस वजह से स्पून से नहीं मिल पा रहा अच्छे से, इस वजह से हमने हाथ से इसको मैश कर लिया है। अब इसको हम रखेंगे ठंडा होने, और चलिए लगाते हैं डो अपना। तो हमने तीन कटोरी लिया हुआ, तीन बाउल लिया हुआ है आटा, और उसमें हमने ये देखिए क्रश करते हुए एक स्पून अजवाइन ऐड कर दी है। और आप चाहते हैं कि क्रिस्पी और अच्छे से कुरकुरे पराठे बने तो उसके लिए आप इसमें मोयन डाल सकते हैं, जो कि हम नहीं ऐड कर रहे हैं, क्योंकि हमारे यहाँ ये लगभग नाश्ते में चार से पाँच दिन तो वो लगातार बन ही जाते हैं, तो इस वजह से हम इसमें नहीं डाल रहे हैं, क्योंकि ज़्यादा ऑयल सेहत के लिए अच्छा नहीं है। तो इसमें हमने डाला नमक, नमक टेस्ट के हिसाब से। अब हम इसको नॉर्मल पानी से डो लगा रहे हैं इसका। तो डो भी ऐसा लगाएंगे, बहुत ज़्यादा हार्ड नहीं लगाएंगे, एकदम लूज़ डो लगाएंगे, जिससे कि हमें भरने में दिक्कत ना हो। तो इसको पाँच मिनट के लिए हम रख देंगे सेट होने के लिए।
तो चलिए तब तक हम बॉल बॉल बना लेते हैं अपने। हमारा अब जो बैटर है वो ठंडा हो चुका है मसाला, तो उसकी हम बनाएंगे बॉल्स। तो जिस हिसाब से आपको बॉल्स, जिस हिसाब से आलू का भरता उसमें भरना है पराठे में, उस हिसाब से बॉल बना रहे हैं। ये देखिए हमने एक बड़े साइज़ का जो नींबू होता है उसी की तरह से बॉल्स बना ली हैं। तो चलिए देखिए आटे की बॉल्स हमने आलू के जो बॉल्स थी उससे थोड़ा सा आटे की बॉल्स छोटी बनाई हैं। तो ये देख सकते हैं। तो इसको अब हम क्या करेंगे, थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे और हाथों से की सहायता से इस तरह से हम इसको करेंगे बड़ा, क्योंकि इसमें हमारी बॉल इतना बड़ा हम इसको कर लेंगे, इतना फैला लेंगे कि जिसमें हमारी जो हमने आलू की बॉल्स बना कर के रखी हैं अपनी स्टफिंग की, तो वो इसमें आ जाए। ये देखिएगा इस, इस तरह से करते हुए इसको हमें बॉल्स को भरना है इसके अंदर। तो बॉल्स को इस तरह से भरना है कि बिल्कुल खुले नहीं, कहीं से फटे नहीं, बहुत अच्छे से भरना है। क्रैकी बिल्कुल नहीं होनी चाहिए बॉल्स, एकदम चिकनी स्मूथ होनी चाहिए, जिसकी वजह से पराठे हमारे फूल कराएंगे। ये देखिएगा इस अच्छे से हो गया है। तो इसमें अब लगाएंगे हम सूखा आटा, और सूखा आटा लगाते हुए बेलन से हल्के हाथों से हम इसको भर लेंगे, बेल लेंगे। देखिए हल्के हाथों से इसको बेलना है, बिल्कुल जैसे रोटियां हम बेलते हैं उस हिसाब से नहीं बेलना है, बिल्कुल हल्के हाथों से सीधा सीधा रोल करना है। अगर आप रोटियों के हिसाब से बेलेंगे ना तो फट जाएगा अच्छे से, स्टफिंग चारों तरफ नहीं फैलेगी। इस वजह से इसको हमें हल्के हाथों से सीधा सीधा बेलना है, जिसे स्टफिंग जो है हमारी सारी तरफ आराम से फैले। ये देखिए बेल चुका है कितना अच्छे से। तो चलिए अब हम इसको तवे पे डालकर सेकते हैं। गाइस तवा हमारा मत देखिएगा क्योंकि इस समय पराठे रोज़ बनते हैं, तो इस वजह से तवा हमारा जो है काला हो चुका है। ये देख सकते हैं गाइस हमारे ऊपर से बबल्स आने लगे, तो इसका मतलब पराठा सिक गया है। तो देख सकते हैं नीचे की सतह कितनी अच्छे से सिक चुकी है। तो इस पर हम पलट कर लगाएंगे ऑयल, देखिए, और उलटते पलटते इसको सेकेंगे। देखिए हमारे पराठा लगभग लगभग धीरे धीरे से फूलने लगा है, तो आपको दिखाएंगे हम पूरी तरह से। ये देखिए इस सर्दियों में लगभग लगभग पराठे सबके ही यहाँ बनते हैं, मगर इस तरह से एक बार पराठा बनाकर खाइए तो बहुत टेस्टी और बहुत यम्मी लगेगा। ये देखिएगा हमारा पराठा कितना अच्छा सा फूल कर आया है, देख सकते हैं आप, दिख रहा होगा बहुत ज़्यादा फूल चुका है। अब इसको हम पलट देंगे तब आप देखिएगा कि कैसा दिखता है ये। ये देखिए आपको दिखाने के चक्कर में इधर पराठा ज़्यादा क्रिस्पी हो गया है। तो आप देख सकते हैं कि कितने अच्छे से पराठा फूल कर आया है। गाइस बहुत यम्मी पराठा बनता है, एकदम देख के ही मुंह में पानी आ रहा होगा। तब तक जब तक ये हमारा पराठा सिक रहा है तवे पर, तब तक हम दूसरा पराठा बना लेते हैं। ये देखिए हमने भर कर दूसरा पराठा भी साइड में बेल लिया है। तो जब इसको हम हटा के रखेंगे तब हम दूसरा पराठा अपना इस पर डालेंगे।
गाइस, ठंडी, ठंडियों में तो आलू के पराठे खाने का तो जवाब ही नहीं, इतना टेस्टी लगता है। तो ये देखिए, आप देख सकते हैं सारी तरफ़ से अच्छे से सिक गया है पराठा। तो इसको अलग हटा के रखेंगे, दूसरा पराठा हमने डाल दिया है। तो दूसरा पराठा भी देख सकते हैं पलट दिया है तो कितना अच्छे से दूसरा पराठा भी फूल कर आया है। इस पर भी ऑयल लगाते हुए सेक लेंगे। तो इसी तरह से सारे पराठे हम ऑयल लगाते हुए सेक लेंगे और अब हम इसको करेंगे सर्व। तो ये देखिए गाइस, हमने चाय के साथ सर्व किया है क्योंकि हमारे यहाँ चाय के साथ ज़्यादा खाया जाता है। आप लोग इसको म्यूनीस, टमाटो सॉस जिसके साथ भी चाहें उसके साथ आप सर्व कर सकते हैं। तो अगर हमारी ये रेसिपी आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारी इस रेसिपी को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए एंड शेयर करिए। मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट।